Hello friends, welcome to online study point. दोस्तों इस वीडियो में आपके लिए जनरल साइंस के 41 अत्यंत महत्वपूर्ण क्वेश्चन लेकर आया हूं, जो कि बार बार पूछे जाते हैं। आप में से काफ़ी स्टूडेंट ने कमेंट किया था कि सर जनरल साइंस पे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर आए। तो ये ऑनलाइनर क्वेश्चन दोस्तों जो आपके एग्जाम के रिवीजन के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, हेल्पफुल रहेंगे। यदि आपका कोई भी गवर्नमेंट एग्जाम है, SSC, bank, railway, PSC, police का, तो आप इस वीडियो को जरूर देखकर जाएँ। काफ़ी सेलेक्टेड और ये क्वेश्चन पिछली परीक्षाओं में पिछले वर्षों में बहुत पूछे गए हैं और आगे जो एग्जाम होने वाले उनमें भी पूछे जाएंगे, इसलिए आप इन प्रश्नों को बिल्कुल रट लीजिए और रिवीजन हो जाएगा आपका, ठीक है। इसके अलावा यदि आप चैनल पर पहली बार विजिट करें, चैनल को Subscribe जरूर कर लें दोस्तों, साथ में बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि आपको ऐसी वीडियोस मिलती रहे, हमारे चैनल से नोटिफिकेशन मिलता रहे। प्लीज़ वीडियो लाइक जरूर करिएगा, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा अपने सभी मित्रों के साथ जितने भी आपके फ्रेंड्स तैयारी कर रहे हैं। चलिए तो फिर स्टार्ट करते हैं फटाफट, बहुत ध्यान से देखिएगा लास्ट तक। चलिए पहला क्वेश्चन हमारा, नमकीन क्षेत्र में होने वाली वनस्पतियों को क्या कहते हैं? तो दोस्तों नमकीन क्षेत्र में होने वाली वनस्पतियों को कहते हैं हेलोफाइट। क्या कहते हैं? हेलोफाइट, ठीक है। जो नमकीन क्षेत्रों में वनस्पतियां होती हैं उनको हेलोफाइट कहते हैं, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। पौधे का कौन सा भाग श्वसन करता है? पौधे का कौन सा भाग श्वसन करता है? तो पौधे की पत्ती जो सांस लेने का काम करती है, ठीक है, श्वसन काम करती है। पत्तियां जो होती हैं, ठीक है, पौधे का कौन सा भाग श्वसन काम करती हैं? पौधे की जो पत्ती होती है वो श्वसन का काम करती है। केला और नारियल कैसे फल हैं? केला और नारियल ये कैसे फल है? बीजपत्री फल हैं। कैसे हैं? बीजपत्री फल हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्थ है हमारा, सिनकोना पौधे के तने की छाल से क्या प्राप्त की जाती है? कुनैन प्राप्त की जाती है, ठीक है। सिनकोना पौधे के तने की छाल से क्या प्राप्त किया जाता है? कुनैन। क्वेश्चन नंबर फाइव है, बीज के अंकुरण में क्या महत्वपूर्ण होता है? बीज के अंकुरण में महत्वपूर्ण क्या होता है? हवा, नमी और उपयुक्त ताप, ठीक है, हवा, नमी और उपयुक्त ताप। क्वेश्चन सिक्स है हमारा, ईस्ट और मशरूम क्या होते हैं? ईस्ट और मशरूम क्या होते हैं? तो होते हैं फफूंद या फंजाई, ठीक है। ईस्ट और मशरूम फफूंद होते हैं। क्वेश्चन सेवन है दोस्तों हमारा, कीटों के वैज्ञानिक अध्ययन को क्या कहते हैं? कीटों के वैज्ञानिक जो अध्ययन होता है, साइंटिफिक स्टडी, उसको क्या कहते हैं? एंटेमोलॉजी। कीटों की स्टडी को क्या कहते हैं? वैज्ञानिक स्टडी को एंटेमोलॉजी कहते हैं। ये क्वेश्चन बार बार पूछा गया दोस्तों हर एग्जाम में, इसलिए आपको याद रखना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर एट्थ है, फल विज्ञान के अध्ययन को क्या कहते हैं? फल विज्ञान की स्टडी को क्या कहते हैं? पोमोलॉजी। क्या कहते हैं? ये क्वेश्चन भी पूछा गया बहुत बार railway SSC एग्जाम में। फल विज्ञान के अध्ययन को क्या कहते हैं? पोमोलॉजी कहते हैं, ठीक है। फल विज्ञान के अध्ययन को पोमोलॉजी कहते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा, पुष्प विज्ञान के अध्ययन को क्या कहते हैं? पुष्प विज्ञान के अध्ययन को कहते हैं फ्लोरिकल्चर, ठीक है। फ्लावर्स की स्टडी को क्या कहते हैं? पुष्प विज्ञान के अध्ययन को फ्लोरिकल्चर कहते हैं, ठीक है, फ्लोरिकल्चर। जितने भी ये स्टडी से रिलेटेड क्वेश्चन है ये पूछे जाते हैं। फिर नेक्स्ट है हमारा, सब्जी विज्ञान के अध्ययन को क्या कहते हैं? ओलेरीकल्चर। क्या कहते हैं? सब्जी विज्ञान के अध्ययन क्या कहते हैं दोस्तों? ओलेरीकल्चर, याद रखिएगा। और पुष्प विज्ञान के अध्ययन को फ्लोरिकल्चर, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है हमारा, क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ है, आँख का वह भाग जिसमें वर्णांक होल होता है तथा जो किसी व्यक्ति की आँखों का रंग निश्चित करता है उसे क्या कहते हैं? तो आइरिस जो है दोस्तों ये, ठीक है, आँख का वह भाग जिसमें वर्णांक होता है तथा किसी व्यक्ति की आँखों का रंग निश्चित करता है, ठीक है, आँखों का रंग जो होता है उसको निश्चित करता है वो आइरिस होता है, ठीक है, आइरिस। चलिए अगला क्वेश्चन है, अमोनिया को नाइट्रेट में बदलने में कौन भूमिका निभाता है? अमोनिया को नाइट्रेट में बदलने में कौन भूमिका निभाता है? नाइट्रोसोमोनास, ठीक है, नाइट्रोसोमोनास। क्वेश्चन थर्टीन है हमारा दोस्तों, जीनोम चित्रण का संबंध किसके चित्रण से है? जीनोम चित्रण का संबंध किसके चित्रण से है? जीन्स से, ठीक है, जीन्स। अगला क्वेश्चन हम देख लेते हैं, बारूदी सुरंगों का पता लगाने में कौन उपयोगी होते हैं? पंतगा, ठीक है। देखिए दोस्तों ये जितने भी क्वेश्चन आपको बता रहा हूँ पिछली परीक्षा में पूछे गए हैं और काफ़ी महत्वपूर्ण है, आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें और ये इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है, एजोला नीलहित शैवाल एवं एल्फ एल्फाफा किस के रूप में प्रयोग होता है? तो होता है जैव उर्वरक के रूप में। एजोला नील हरित शैवाल और एल्फाफा किसके रूप में प्रयोग होता है? जैव उर्वरक। कौन एक आंख से आगे की ओर तथा उसी समय दूसरी आंख से पीछे की ओर देख सकता है? गिरगिट, ठीक है, गिरगिट जो है एक आंख से आगे की ओर तथा उसी समय दूसरी आंख से पीछे की ओर भी देख सकता है, गिरगिट। अगला क्वेश्चन हमारा, कृषि की वह शाखा जो पालतू पशुओं के चारे, आश्रय, स्वास्थ्य तथा प्रजनन संबंधित होती है उसे क्या कहते हैं? उसे कहते हैं पशुपालन यानी एनिमल हस्बेंड्री, ठीक है। कृषि की वह शाखा जो पालतू पशुओं के चारे, आश्रय, स्वास्थ्य, प्रजनन से संबंधित होती है, एनिमल हस्बेंड्री कहते हैं। नेक्स्ट है, वृद्धावस्था के अध्ययन को क्या कहते हैं? जेरेंटोलॉजी, ठीक है। वृद्धावस्था के अध्ययन को क्या कहते हैं? जेरेंटोलॉजी कहते हैं, ठीक है, जेरेंटोलॉजी। अगला क्वेश्चन है, जनसंख्या एवं मानव जाति के महत्वपूर्ण आंकड़ों के अध्ययन को क्या कहते हैं? जनांकिकी, ठीक है। जनसंख्या एवं मानव जाति के महत्वपूर्ण आंकड़ों के स्टडी को क्या कहते हैं? जनांकिकी। क्वेश्चन ट्वेंटी है, एक जलीय पौधे को क्या कहते हैं? जलीय पौधे को क्या कहते हैं? हाइड्रोफाइट, ठीक है। एक जलीय पौधा जो होता है उसको क्या कहते हैं? जलीय पौधे hydrophyte. Question number twenty one है, हरे फलों को कृत्रिम रूप से पकाने हेतु कौन सी गैस का प्रयोग करते हैं? एसिटिलीन का, ठीक है। हरे फलों को, कच्चे फलों को जो आर्टिफिशियल रूप से जो पकाते हैं दोस्तों, उसमें जो गैस प्रयुक्त की जाती है, उपयोग की जाती है, यूज़ की जाती है, वो एसिटिलीन होती है, ठीक है। एसिटिलीन गैस का उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट दोस्तों, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में प्रकाश ऊर्जा किस क्रिया में, किस ऊर्जा में परिवर्तित होती है? तो रासायनिक ऊर्जा में होती है, ठीक है। प्रकाश संश्लेषण जो होता है उसमें क्रिया में प्रकाश ऊर्जा किस ऊर्जा में परिवर्तित होती है? रासायनिक ऊर्जा में। वृक्ष की आयु का वर्षों में निर्धारण किस आधार पर किया जाता है? यानी यहाँ पे ये टाइपिंग मिस्टेक, वर्ष यानी ईयर में वृक्ष की आयु को पता लगाने के लिए कैसे किया जाता है? उसमें उपस्थित जो वार्षिक वलयों की संख्या को उसमें काउंट किया जाता है, ठीक है।
समतापी प्राणियों में ताप का नियमन करने वाला मस्तिष्क केंद्र क्या है? हाइपोथैलेमस, ठीक है। समतापी प्राणियों में ताप का नियमन करने वाला मस्तिष्क केंद्र क्या है? हाइपोथैलेमस है। अगला क्वेश्चन है हमारा, हमारी जीभ पर स्वाद कलिकाएं जो खट्टे का ज्ञान करती हैं जीभ के किस भाग पर पाई जाती हैं? तो पार्श्व भाग में जो होता है ये सारी स्वाद और ये सब पाया जाता है पार्श्व भाग में। मृदा के नाइट्रोजन से भरपूर करने वाली फसल कौन सी है? मटर की फसल, ठीक है। मृदा को नाइट्रोजन से भरपूर करने वाली फसल है मटर की फसल। मस्तिष्क का वह भाग जो बुद्धि का भाग कहलाता है उसे वैज्ञानिक भाषा में क्या कहलाता है? सेरिब्रल हेमिस्फीयर, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, नदियों में जल प्रदूषण किसमें मापा जाता है? पानी में ऑक्सीजन घुली हुई मात्रा से, ठीक है। नदियों में जल प्रदूषण होता है किससे मापा जाता है? पानी में ऑक्सीजन घुली हुई मात्रा से। शिशु का पितृत्व स्थापित करने के लिए किस तकनीकी का प्रयोग किया जाता है? डीएनए फिंगरप्रिंटिंग का, ठीक है। शिशु का पितृत्व स्थापित करने के लिए किस तकनीकी का प्रयोग किया जाता है? डीएनए फिंगरप्रिंटिंग का। घोंसला बनाने वाला सांप कौन सा है? घोंसला बनाने वाला एकमात्र सांप है किंग कोबरा, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है, किंग कोबरा है। उत्परिवर्तन का सिद्धांत किसने दिया था? डी व्रीज ने। किसके दिया था उत्परिवर्तन का सिद्धांत? डी व्रीज ने दिया था, ठीक है। तो ये आप याद रखेंगे, इसकी थ्योरी किसने दी थी? डी व्रीज ने। मनुष्य में अवशेषी अंग क्या है? कर्ण पल्लव पेशियां, ठीक है। मनुष्य में अवशेषी अंग कर्ण पल्लव पेशियां हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, प्याज की खेती कैसे की जाती है? पौध प्रतिरोपण करके, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जीव विज्ञान का जनक कौन थे? फादर ऑफ बायोलॉजी अरस्तु, ठीक है। जीव विज्ञान के जनक कौन थे? फादर ऑफ बायोलॉजी अरस्तु। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इफेड्रिन औषधि का उपयोग किस रोग में किया जाता है? तो अस्थमा में, ठीक है। इफेड्रिन औषधि का उपयोग किस में किया जाता है? अस्थमा में। चावल की फसल के लिए कौन अच्छे जैव उर्वरक का कार्य करता है? नीलहरित शैवाल, ठीक है। चावल की फसल के लिए कौन अच्छे जैव उर्वरक का कार्य करता है? नीलहरित शैवाल। कौन सा कीड़ा अपने जीवन चक्र को कोशित चरण में वाणिज्यिक तंतु पैदा करता है? रेशम का, ठीक है, रेशम का कीड़ा। फिर है, वनस्पति विज्ञान के जनक कौन थे? थियोफ्रेस्टस, ठीक है। वनस्पति विज्ञान, फादर ऑफ बॉटनी थियोफ्रेस्टस। अगला क्वेश्चन हमारा, लंबे समय तक कठोर शारीरिक कार्य के पश्चात मांसपेशियों में थकान अनुभव होने का कारण क्या होता है? ग्लूकोज का अवक्षय, ठीक है। कठोर शारीरिक कार्य के पश्चात मांसपेशियों में थकान अनुभव होने का कारण क्या होता है? ग्लूकोज का अवक्षय। एक वयस्क मनुष्य के प्रत्येक जबड़े में कितने दांत पाए जाते हैं? सोलह दांत, ठीक है। एक वयस्क मनुष्य के प्रत्येक जबड़े में कितने दांत पाए जाते हैं? सिक्सटीन, सोलह दांत। अगला क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, मानव का वैज्ञानिक नाम क्या है? होमोसेपियंस, ठीक है। मानव का वैज्ञानिक नाम, मनुष्य का वैज्ञानिक नाम क्या है? होमोसेपियंस। तो ये थे दोस्तों मोस्ट इम्पोर्टेंट 41 क्वेश्चन जो आपके एग्जाम में बहुत बार पूछे गए हैं। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। चैनल को Subscribe नहीं किया तो अभी तक आपने चैनल को Subscribe करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें। और इस वीडियो को अपने सभी मित्रों के साथ प्लीज़ शेयर ज़रूर करें। आपके पास जितने भी स्टडी से रिलेटेड ग्रुप हैं, व्हाट्सएप ग्रुप, फेसबुक ग्रुप और सभी जगह इसको शेयर कर दें, ठीक है, ताकि सभी की हेल्प हो सके दोस्तों। और वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में बताएं। आपको अगले किस टॉपिक की वीडियो चाहिए आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं, मैं आपके लिए ज़रूर वीडियो बनाऊंगा, ठीक है, जो भी आपको लगे, ठीक है दोस्तों। तो आप ऐसे ही हमारे चैनल पर देखते रहिए। आपको आगामी एग्जाम्स के लिए हमारी तरफ से बहुत सारी शुभकामनाएं। तो आप पढ़ते रहिए, स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद, जय भारत।